Hello friends, welcome back to my YouTube channel S K success point. Friends मैं आपको बता दूं, आज जो आप लोगों के लिए बहुत ही झक्कास जॉब का रिक्वायरमेंट वीडियो लेकर आया हूं। अगर आप लोग इसमें जॉब करना चाहते हैं तो बहुत आसानी से सिर्फ इंटरव्यू के आधार पर आप लोग जॉब कर सकते हैं। और मैं आपको बता दूं, टोटल तीन राज्यों के लिए वैकेंसी आई हुई है। फ्रेंड्स टोटल तीन राज्यों के लिए वैकेंसी आई हुई है और किस किस राज्य के लिए है वो तो आप लोगों को वीडियो के आगे में पता चलेगा। और आप लोग वीडियो पूरा देखें, स्किप करके मत देखें। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर आप लोग Bandhan Bank में और समस्ता बैंक में अगर आप लोग जॉब करना चाहते हैं तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अगर अभी तक आप लोग हमारे whataap group को ज्वाइन नहीं किए हैं तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया हुआ है, तो आप लोग वहां से ऐड हो सकते हैं। क्योंकि मैं आपको बता दूं, कभी-कभी होता है जो टाइम नहीं रहने के कारण हमें अपना ग्रुप में भेजना पड़-, पड़ता है। तो आप लोग अगर अभी तक हमारे whataap group से नहीं जुड़े हुए हैं तो आप लोग ने बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी मिस कर दिए हैं। क्योंकि जो है फ्रेंड्स कल रात ही मैंने उत्कर्ष बैंक और Bandhan Bank के बारे में जो whataap group में भेजा था, क्योंकि आज ही उसका इंटरव्यू का डेट दिया गया था। फ्रेंड्स अगर आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन दबा लीजिए, ताकि मैं जो भी न्यू वीडियो डालूं सीधा नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। और मैं आपको बता दूं, सब्सक्राइब जो कीजिए बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है फ्रेंड्स, कोई चार्ज नहीं है। बिल्कुल मैं आप लोगों के लिए इतना मेहनत से वीडियो बनाता हूं, तो आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्यार दे, वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। और फ्रेंड्स आप लोग कहाँ से हैं, आप लोग हमें कमेंट करके बताएं, मैं आप लोगों के लिए ज़रूर वीडियो बनाऊंगा। आप लोग किस जगह से हैं आप लोग हमें कमेंट करें। और फ्रेंड्स आप लोग के साथ क्या परेशानी हो रही है, अगर आप लोग इंटरव्यू देने के लिए जा रहे हैं तो इंटरव्यू देने के टाइम में क्या परेशानी हो रही है या कुछ प्रॉब्लम आ रहा है, तो फ्रेंड्स आप लोग हमें कमेंट करके पूछे, मैं उसे सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। और फ्रेंड्स मैं बता दूं, अगर आप लोग को ज्वाइनिंग होता है, अगर जॉब मिलता है तो आप लोग हमें एक वीडियो बना के दीजिए, मैं उसे ज़रूर शेयर करूंगा अपना YouTube channel S K success point पे। और फ्रेंड्स मैं चाहता हूं जो बहुत जल्दी से हमारा फैमिली जो है, YouTube फैमिली जो बहुत जल्दी से ग्रो हो, तो इसके लिए आप वीडियो को लाइक करिए और शेयर करिए। तो चलिए दोस्तों, अब जो है मैं सीधा पॉइंट पे आता हूँ, किस किस कंपनी में वैकेंसी आई हुई है, क्या एज का रिक्वायरमेंट है, क्या क्वालिफिकेशन का डिमांड किया गया है कंपनी की ओर से, चलिए मैं सारी बातें बताऊंगा। तो पहला जो है फ्रेंड्स, भाया माइक्रो फाइनेंस में और समस्ता माइक्रो फाइनेंस कंपनी में जॉब का रिक्वायरमेंट वीडियो आई हुई है। और तीसरा कंपनी जो है फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी कंपनी है, तो वो मैं आपको लास्ट में बताऊंगा। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, सबसे पहले भाया फाइनेंस में जो आई हुई है किस जगह के लिए आई हुई है। तो फ्रेंड्स मैं आप लोग को बता दे रहा हूँ, आप लोग वीडियो पूरा देखिए, स्किप करके मत देखिए।
अगर स्किप करके देखते हैं तो आपका जिला निकल जाएगा, तो फिर आपको पता नहीं चलेगा, क्योंकि बहुत बार ऐसा हुआ है मैं उस डिस्ट्रिक्ट के लिए वीडियो बनाया हूं और आप लोग उसी वीडियो पे कमेंट करते हैं, सर इस डिस्ट्रिक्ट के लिए वीडियो बनाइए। तो इसीलिए फ्रेंड्स जो है आप लोग वीडियो पूरा देखिए, स्किप करके मत देखिए। अब मैं बात कर लेता हूँ पहला कंपनी जो है भैया माइक्रो फाइनेंस कंपनी में जॉब का रिक्वायरमेंट वीडियो आई हुई है। इसमें आपको क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ दिया गया हुआ और फ्रेशर को मौका दिया गया और एक्सपीरियंस कैंडिडेट को भी मौका दिया गया हुआ। और इसमें मैं बता दूं आपको किस पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। ट्रेनिंग क्रेडिट ऑफिसर पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। इस जॉब को करने के लिए आपके पास जो क्वालिफिकेशन जो है ट्वेल्थ पास होना चाहिए और पैन कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, ड्राइविंग लाइसेंस होना चाहिए और आपके पास एक बाइक होना चाहिए। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं आपको फिक्स सैलरी दिया जाएगा और इसके बाद अदर बेनिफिट जो दिया जाएगा, तो मैं आपको बता दूं अदर बेनिफिट में आपको PF, CSIC, life insurance, accidental insurance, इसके बाद हेल्थ इंश्योरेंस, फिर मोबाइल अवेयरनेस और उसके बाद जो है पेट्रोल अवेयरनेस। तो फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं मोबाइल अवेयरनेस का मतलब ये नहीं जो आपको न्यू मोबाइल कंपनी की ओर से दिया जाएगा, आपका मंथली जो खर्च आएगी मोबाइल पे रिचार्ज का वो खर्च दिया जाएगा। पेट्रोल अवेयरनेस में जो है आपको एक किलोमीटर पे दो रुपया या ढाई रुपया प्रति किलोमीटर के अनुसार से आपको कंपनी के द्वारा दिया जाएगा और बहुत ही अच्छा incentive भी दिया जाएगा कंपनी की ओर से आपको फिक्स सैलरी। तो आप लोग इसमें आसानी से जो है फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं पच्चीस हज़ार रुपया पर मंथ कमा सकते हैं। इसका जो इंटरव्यू का डेट दिया गया है फ्रेंड्स सोलह अगस्त को दिया गया। आप लोग को मैं पता बता दूं, आप लोग पता नोट कीजिए किस जगह के लिए वैकेंसी आई हुई है, कहाँ पे इंटरव्यू होगा वो पता जो है आप लोग नोट कीजिए। CO Naresh Prasad professor, bypass road number दो, मिनी भवन, बिसाइड जीविका ऑफिस, मधेपुरा। और पिन कोड हो गया फ्रेंड्स आपको पचासी इक्कीस तेरह। तो आप लोग इस पते पे जाएं, इंटरव्यू दें। तो फ्रेंड्स ये वैकेंसी जो है मधेपुरा के लिए थी। और मैं आपको बता दूं आप लोग सहरसा, पूर्णिया, सुपौल, बेगूसराय, खगड़िया ये सब जिला का जो है आप लोग आके यहाँ पे इंटरव्यू दे सकते हैं और भागलपुर के भी। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं आप लोग वेट करते रहते हैं जो आपके ज़िला में वैकेंसी है, आपके ज़िला में जो है इंटरव्यू हो। तो फ्रेंड्स मैं आपको क्लियर कर दूं आप लोग जो है कोई भी ज़िला से, बिहार का कोई भी ज़िला से आके यहाँ पे इंटरव्यू दे सकते हैं। और फ्रेंड्स आपका सिलेक्शन होने के बाद जो है आपका होम लोकेशन को देखते हुए आपको ज्वाइनिंग दिया जाएगा और आपके घर से जो है हंड्रेड किलोमीटर के अंदर ही आपको दिया जाएगा। और मैं आपको बता दूं सप्ताह में जो है शनिवार रविवार आप घर पे होंगे और बाकी रोज आपको वर्क दिया जाएगा और बहुत ही अच्छी कंपनी है, सैलरी अच्छी आपको दिया जाएगा।
तो चलिए फ्रेंड्स, अब मैं आपसे बात कर लूँ एज रिक्वायरमेंट के बारे में। इसमें जो है अट्ठाईस साल वालों को मौका दिया गया। अगर आपका एज मैक्सिमम अट्ठाईस साल है, आपको बता दूं, मैं आपको नंबर बता दे रहा हूं, ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए जो है आप लोग इस नंबर पे बात कर सकते हैं। नंबर जो दिया गया हुआ है, तो मधेपुरा में जाएँ, मधेपुरा में इंटरव्यू होगा तो मधेपुरा में इस पता पे पहुँचे, इंटरव्यू आप लोग ज़रूर दें। ये जो है मधेपुरा में इंटरव्यू होगा, लेकिन आपको ज्वाइनिंग जो दिया जाएगा आपको होम लोकेशन को देखते हुए दिया जाएगा। और फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूं, यहाँ पे जो है बाहर में थोड़ा कुछ हल्ला हो रहा है तो आप लोग उसे इग्नोर करिएगा। के बाद जो है फ्रेंड्स किस जगह के लिए वैकेंसी आई है मैं आप लोग को वो बता दूं। समस्ता माइक्रो फाइनेंस कंपनी में जो आपका रिक्वायरमेंट वीडियो आई हुई और बहुत ही अच्छी कंपनी है फ्रेंड्स। और ये जो है किस पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है, और मैं आपको बता दूं इसमें फ्रेशर को भी मौका दिया गया है और अगर आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस है तो भी आप लोग इस जॉब के लिए अप्लाई कर सकते हैं। पहला जो इसमें किस पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है मैं आपको बता दूं, ब्रांच क्रेडिट मैनेजर, और इसमें क्वालिफिकेशन जो है आपको ग्रेजुएशन चाहिए और आपके पास डिप्लोमा का सर्टिफिकेट होना चाहिए, मतलब कंप्यूटर सर्टिफिकेट होना चाहिए एक साल का। अगर आपके पास एडीसीए का सर्टिफिकेट है तो आप लोग इस जॉब को कर सकते हैं, नहीं तो फ्रेंड्स आप लोग जाके कंप्यूटर वाला से कांटेक्ट करके ये सर्टिफिकेट आप लोग ले सकते हैं, कोर्स कर सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये कंपनी जो फ्रेशर को भी मौका दिया गया और लेकिन पोस्ट जो बहुत अच्छी पोस्ट के लिए वैकेंसी दिया गया है, ब्रांच क्रेडिट ऑफिसर पोस्ट के लिए दिया गया हुआ है दोस्त। और एज का जो रिक्वायरमेंट है 18 साल से लेकर 30 साल वालों तक को मौका दिया गया हुआ है। और इंटरव्यू का डेट जो दिया गया हुआ है 26 अगस्त को दिया गया हुआ है। हाँ फ्रेंड्स 26 अगस्त को दिया गया हुआ है। और ये जो है किस जगह के लिए आई हुई है वैकेंसी मैं आपको बता दूं, आप लोग पता नोट कर लीजिए ये वैकेंसी का। माइक्रो फाइनेंस, ए के मंडल नियर फुटानी चौक, DBC colony, Asaram road, Jhumri Telaiya, Koderma, Jharkhand. और पिन कोड मैं आपको बता दूं बिरासी चौवन जीरो नौ। तो फ्रेंड्स मेरे झारखंड से कुछ ज़्यादा ही व्यूअर कुछ दिन से कमेंट कर रहे थे, सर झारखंड के लिए वीडियो नहीं बनाते हैं आप, झारखंड के लिए वीडियो नहीं बनाते हैं, क्या झारखंड से कुछ आपको दुश्मनी है? तो मैं आपको वैसे व्यूअर को बता दूं, आप लोगों से हमें कोई दुश्मनी नहीं है, मैं आप लोगों के लिए ही वीडियो बनाता हूं। आप लोग सारे जो है हमारे यूट्यूब फैमिली के हिस्सा हैं, तो मैं आप लोगों के लिए ही वीडियो बनाता हूं। तो आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करिए और वीडियो को लाइक करिए। और हमारे चैनल पे नए हैं और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन बटन दबा ले, और जो भी न्यू वीडियो डालूंगा तो आप लोग तक सीधा पहुँचे। और फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, हमारे whataap group से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ जाइए, क्योंकि बहुत अच्छा अच्छा अपॉर्चुनिटी जो है आप लोग मिस कर जाते हैं। तो इसीलिए डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, तो आप लोग वहां से ऐड हो जाएं। और फ्रेंड्स ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए जो है मैं आपको नंबर बता दे रहा हूं, और नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, क्योंकि नंबर कुछ ज़्यादा ही है, पाँच छः नंबर दिया गया, मैं आपको तीन चार नंबर बता देता हूँ। पहला नंबर जो है सात सौ, उसके बाद चार सौ ग्यारह, उसके बाद बावन चौंसठ। पहला नंबर जो है फ्रेंड्स सात सौ, उसके बाद चार सौ ग्यारह, बावन चौंसठ और सेकेंड नंबर जो है सत्तर उनतीस पचपन छत्तीस इक्कीस। और उसके बाद जो है फ्रेंड तीसरा नंबर जो दिया गया है कंपनी के ओर से राशि चार सौ छः, उसके बाद जीरो पचहत्तर बिरानवे। आप लोग इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए। इसके बाद फ्रेंड्स मैं बता दूं और आप लोग को ये क्लियर कर दूं, अगर आप लोग झारखंड से कोडरमा जिला के अगल बगल जो भी जिला है तो आप लोग वहां पे जाके इंटरव्यू दे सकते हैं, लेकिन आपको ज्वाइनिंग आपको होम लोकेशन के डिस्टेंस को देखते हुए दिया जाएगा। अब मैं उस राज्य के बारे में बात करूँ जहां से कुछ ज़्यादा ही कमेंट आ रहे थे पिछले कुछ काफ़ी दिनों से। तो चलिए फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, अब जो आई हुई है आधार हाउसिंग फाइनेंस कंपनी में, और इसमें जो है ब्रांच सेल्स मैनेजर पोस्ट के लिए वैकेंसी आई हुई है। और मैं आपको बता दूं इसका जो इसमें जो एम्प्लॉय जो काम कर रही है टोटल एक लाख अस्सी हज़ार टोटल जो है इसमें अभी काम कर रहे हैं एम्प्लॉय। और इसके बाद जो है इसमें पूरा ऑल इंडिया में इसका 316 ब्रांच वर्क कर रही है अभी। और इसका जो फ्रेंड्स इंटरव्यू का डेट दिया गया है 16 टू 20 अगस्त, 16 अगस्त से लेके 20 अगस्त तक इंटरव्यू का डेट दिया गया हुआ है। और टाइम जो है आप लोगों को बजे से लेके 12 बजे तक में या ज़्यादा से ज़्यादा 2 बजे तक में आप लोग वहाँ पे पहुँचे इंटरव्यू देने के लिए। और फ्रेंड मैं बता दूं, आप लोग कोई भी इंटरव्यू देने जाते हैं तो आप लोग एक रिज्यूम बनवा लीजिएगा, पासपोर्ट साइज फोटो ले लीजिएगा। और इसके बाद जो है फ्रेंड्स आप अपना क्वालिफिकेशन का जो ओरिजिनल लेके जाएं, जिस क्वालिफिकेशन पर आप जॉब लेने के लिए जा रहे हैं, और उसका जीरोक्स भी करा लें, और उसका पैन कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस और ये सब जो है आपके पास होना चाहिए। हमारे कुछ व्यूवर जो है कमेंट करके पूछते हैं, सर सिलेक्शन होने के बाद क्या मैं बाइक ले सकता हूँ? तो उन व्यूवर से मैं बता दूं, हाँ, अगर आपका सिलेक्शन होता है तो उसके बाद आप लोग बाइक ले सकते हैं, नहीं तो पहले आप लोग रुपया फंसा दीजिएगा तो फिर आपका रुपया इन्वेस्ट हो जाएगा। इसलिए आपका सिलेक्शन होता है तो उसके बाद भी जो है आप लोग बाइक ले सकते हैं। मैं आपको बता दूं ये किस जगह पे इंटरव्यू होगा, तो वो पता मैं आपको बता दूं, गुना पीएच नंबर 75, building first floor, in front of Hero showroom, near ICICI bank, Mahavirpura एब रोड, गुना। और ये जो है एमपी के लिए वैकेंसी आई हुई है फ्रेंड्स। एमपी से हमारे कुछ ज़्यादा व्यूवर कमेंट कर रहे थे। लोग को बता दूं, अगर आप लोग एमपी के गुना डिस्ट्रिक्ट जो है इसके अगल बगल लोकेशन से हैं, अगल बगल डिस्ट्रिक्ट से हैं, अगर आप लोग को नज़दीक पड़ता है तो आप लोग वहाँ पे जाके इंटरव्यू दीजिए और फ्रेंड्स आप लोग का जरूर सिलेक्शन होगा। और सिलेक्शन होता है तो हमें बताएं और हमारे साथ शेयर जरूर करें।
और फ्रेंड्स हमारे वीडियो पे जरूर आके कमेंट करें आपका सिलेक्शन हो गया, ताकि दूसरे को भी ट्रस्ट हो। कुछ लोग ऐसे हैं जिन्हें ट्रस्ट नहीं होते हैं तो वो इंटरव्यू देने के लिए भी नहीं जाते हैं। आपको बता दूं इसमें जो तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए फाइल फॉर होम लोन का, तो और फ्रेंड्स इसमें आप लोग को तीन साल का एक्सपीरियंस चाहिए, फ्रेशर को मौका नहीं दिया गया। और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए जो है फ्रेंड्स इसमें कोई भी नंबर नहीं दिया गया हुआ, तो आप लोग सीधा इस पते पे जाएं, इंटरव्यू दें। फ्रेंड्स आई होप दैट आप लोग को वीडियो अच्छी लगी, अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन बटन जरूर दबा ले। Thanks friends, thanks for watching my video.